According to the rumors, Deadpool 3 में Fantastic Four से लेकर TVA तक एंड Taylor Swift से लेकर शक्तिमान सक सब लोग दिखने वाले हैं बोले तो पूरा गाव बस्ती महला सब लोग आने वाले हैं तो आज की वीडियो में हम ऐसे ही कुछ rumored characters के बार में बात करने वाले हैं जो probably हमें Deadpool 3 में देखने को मिल सकते हैं वैसे यह है तो rumor सी बट सही में movie में अगर दिखाए गए तो कुछ लोगों को problem हो सकती हैं इसलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक spoiler alert भी and then without wasting any time let's get started सबसे पहले official characters की बात करें तो Deadpool, Dada and Wolverine चाचतों होने ही वाले movie में obviously उनीकी movie है then पिछले movie में दिखे X-Men के characters सबसे पहले तो Colossus then Megasonic Teenage Warhead and Yukio यह तेन characters तो confirm है then Rob Danley का Peter जिसको Deadpool ने अपने टीम में recruit किया था वो भी confirm है हाँ यह कोई super hero तो नहीं है बट एक बार Deadpool दादा ने इसको टीम में लिया तो हे भाई यह super hero है अब Peter की बात हो ही रही है तो शायद से हमारे प्यारे डोपिंदर भाईया भी movie फिर से दिख सकते है then Dog Pool भी confirm है भाई इसका तो official Instagram page भी है तो भाई Deadpool 3 के set से धड़ा-धड़ से लिक्स तो आ ही रहे थे सबसे पहलों तो सेबर टूट और टोड यह characters entry मारने वाले है यह दोनों भी characters Wolverine के दुश्मन है then TVA के agents को भी set पे notice किया था and obviously TVA के team भी होगी movie में क्योंकि Deadpool जो time के साथ छेड़ चाड़ी करेगा उसको रोकने के लिए शायद से हमें Morbius का character भी Deadpool 3 में दीख सकता है फिर टकले Red Skull के धासुक कार जो सबसे पहले Captain America the First Avenger में दीखी थी वो भी set पे spot की गई है then Moon Knight के ice cream van and Fantastic Four के high-tech कार भी set पे देखी गई थी यानि movie में Moon Knight से किसी character का and Fantastic Four का भी involvement होगा यह तो हो गई वो बाते जो हमें पता है और अब मैं आपको कुछ तगड़े तगड़े rumors बताने वाला हूँ जो सुनके आपके तोते उड़ जाएंगे सबसे पहलोट डेफनी कीन की X-23 हमें Deadpool 3 में दीखने के rumors है well, Logan के लीग सीखो यही character आगे बढ़ानी वाली थी लेकिन स्टूडियोज के बीच में कुछ problems होनी की वजह से इस character के related आगी कुछ देखनी को नहीं मिला बट हाँ, Deadpool 3 में यह दिख सकती है फिर Patrick Stewart के Professor X भी मुवी में होंगे Already Multiverse of Madness में यह character दिख चुका है और Deadpool 3 में यह character दिखा भी तो यह कोई नहीं बात नहीं होगी Then Ion Maclean का Magneto भी मुवी में appear होगा Then कुछ sources ऐसे बता रहे हैं कि Elizabeth Olsen की Wanda भी Deadpool 3 में entry मारने मा लिया वेल बीच बीच में कुछ rumors ऐसे भी आ रहे थे कि Scarlet Witch ने अपने जिस variant पे control किया था वो कोई और नहीं बलकि उस universe वाले Magneto की बेटी थी अगर यह rumor सही हुआ तो मुवी में हमें Multiverse of Madness के बाद की कुछ events भी देखने को मिल सकते Then Hellberry की Storm भी मुवी में अपना cameo देने वाली है Then ऐसा भी बता जा रहा है कि Famkeen Jensen as a Jean Grey Deadpool 3 में appear होगी जिसका अपने Wolverine के साथ कुछ connection देखने को मिलेगा फिर James Marden का Cyclops Ben Ackplick का Daredevil Wisely Snipes का Blade And then सबसे बड़े cameo's की बात करू तो Julian McClone का Dr. Doom And famous singer Twilight Shipt भी Dazzler के character में मुवी में appear होगी तो जी हाँ भाई यह इतने सारे cameo's होंगे डेटी पुल्थरी में वैसे कुछ तो confirm है ही बट बहुत सारे rumors भी है तो असल में क्या होगा वो तो मुवी देखने के बाद ही पता चलेगा And X-Men First Class के director Matthew One को Deadpool 3 मुवी के कुछ scenes दिखाए गए था तो उस पे उन्हें ने ऐसा कहा कि Deadpool 3 Marvel के universe को हिला के रख देगी And यही मुवी MCU के struggle को खतम करेगी बचाएगी और यह एक काफी positive response है जो कि एक अच्छी बात है हम सब fans के लिए तो आज की वीडियो यही पे खतम होती है अगर वीडियो आपके informative लगे होगी तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना मिलते अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ लेकिन जाने से पहले मेरा नाम है रुषिकेश And keep watching The RK Explained